प्रिश्ट संखेया 46, विदाई संभाशन, My Lord, अंत को आपके शासन काल का इस देश में अंत हो गया, अब आप इस देश से अलग होते हैं, इस संसार में सब बातों का अंत है, इससे आपके शासन काल का भी अंत होता, चाहे आपकी एक बार की कल्पना के अनुसार, आप यहां के चिरस्थाई वाई सरवाय भी हो जाते किन्तु इतनी जल्दी वह समय पूरा हो जाएगा ऐसा विचार ना आपका था और ना इस देश के निवासियों का इसे से जान पड़ता है कि आपके और यहां के निवासियों के बीच में कोई तीसरी शक्ती और भी है जिस पर यहां वालों का तो क्या आपका भी काबू नहीं है विचरन समय बड़ा करुणोत पादक होता है आपको विचरते देखकर आज हृदय में बड़ा दुख है माई लॉट आपके दूसरी बार इस देश में आने से भारत वासी किसी प्रकार प्रसंद ना थे वे यही चाहते थे कि आप फिर ना आवें पर आप आए और उससे यहां के लोग बहुत ही दुखित हुए वे दिन रात यही मनाते थे कि जल्द श्रीमान यहां से पधारें पर अहो आज आपके जाने पर हर्ष की जगा विशाद होता है इसी से जाना कि बिचरन समय बड़ा करुणोत पादक होत होता है वैर भाव चूट कर शांत रस का आविरभाव उस समय होता है मैलोड का देश देखने का इस दीन ब्राह्मण को कभी इस जन्म में सवभाग्य नहीं हुआ इससे नहीं जानता कि वहां बिचरने के समय लोगों में क्या भाव होता है पर इस देश के पशू पक्षियो को भी बिचरने के समय उदास देखा है एक बार शिवशंभू के दो गाएं थी उनमें एक अधिक बलवाली थी वह कभी कभी अपने सींगों की टकर से दूसरी कमजोर गाए को गिरा देती थी प्रिश्ट संख्या 47 एक दिन वह टकर मारने वाली गाए पुरोहित को दे दी देखा कि दुर्बल गाए उसके चले जाने से प्रसन्न नहीं हुई वरंच उस दिन वह भूकी खड़ी रही चारा चुआ तक नहीं माई लॉड जिस देश के पशुओं के विछरते समय यह दशा होती है वहां मनुश्यों की कैसी दशा हो सकती है इसका अंदाज लगाना कठिन नहीं है आगे भी इस देश में जो प्रधान शासक आए अंत में उनको जाना पड़ा इससे आपका जाना भी परंपरा की चाल से कुछ अलग नहीं है तथा भी आपके शासनकाल का नाटक घोर दुखांत है और अधिक आश्चेरे की बात यह है कि दर्शक तो क्या स्वयम सूत्रधार भी नहीं जानता था कि उसने जो खेल सुखांत समझ कर खेलना आरंभ किया था वह दुखांत हो जावेगा जिसके आद घमंडी खिलाडी समझता है कि औरों को अपनी लीला दिखाता हूँ किन्तु पर्दे के पीछे एक और ही लीला मैं की लीला हो रही है यह उसे खबर नहीं इस बार बंबई वर्तमान में मुंबई में उतर कर माई लॉड आपने जो इरादे जाहिर किये थे जरा देखिए उनमें से कौन-कौन पूरे हुए आपने कहा था कि यहाँ से जाते समय भारत वर्ष को ऐसा कर जाओंगा कि मेरे बाद आने वाले बड़े लाटों को वर्षों तक कुछ करना ना पड़ेगा वे कितने ही वर्षों सुख की नींद सोते रहेंगे किन्तु बात उल्टी हुई आपको स्वयम इस बार बेचैनी उठानी पड़ी है और इस देश में जैसी अशान्ती आप फैला चले हैं उसके मिटाने में आपके पद पर आने वालों को ना जाने कब तक नींद और भूख हराम करना पड़ेगा इस बार आपने अपना बिस्तरा गरम राख पर रखा है और भारत वासियों को गरम तवे पर पानी की बूंदों की भाती नचाया है आप स्वयम भी खुशना हो सके और यहां की प्रजा को सुखी होने ना दिया इसका लोगों के चित्त पर बड़ा ही दुख है प्रिश्प संख्या 48 विचारिये तो क्या शान आपकी इस देश में थी और अब क्या हो गई कितने उचे होकर आप कितने नीचे गिरे अलिफ लेला के अलहदीन ने चिराग रगड़ कर और अबुल हसन ने बगदाद के खलीफा की गदी पर आँख खोल कर वह शान ना देखी जो दिल्ली दरवार में आपने देखी आपकी और आपकी लेडी की कुर्सी सोने की थी और आपके प्रभु महराज के छोटे भाई और उनकी पतनी की चांदी की आप दहिने थे वह बाएं आप प्रथम थे वह दूसरे इस देश के सब रईसों ने आपको सलाम पहले किया और बादशा के भाई को पीछे जुलूस में आपका हाथी सबसे आगे और सबसे उचा था होदा, चमर, छटर, आदी सबसे बढ़ चड़ कर थे सारांच यह है कि इश्वर और महराज एडवर्ड के बाद इस देश में आप ही का एक दरजा था किन्तु अब देखते हैं कि जंगी लाट के मुकाबले आपने पठखनी खाई और सिर के बल नीचे आ रहे आपके सवदेश में वही उचे माने गए आपको साफ नीचा देखना पड़ा, पद्रत्याग की धमकी से भी उचे ना हो सके आप बहुत ही धीर, गंभीर और प्रसिद्ध थे उस सारी धीरता, गंभीरता का आपने इस बार कॉंसिल में बेकानूनिक कानून पास करते और कन्वोकेशन, वक्तृता देते समय दिवाला निकाल दिया यह दिवाला तो इस देश में हुआ, उधर बिलायत में आपके बार-बार इस्तिफा देने की धमकी ने प्रकाश कर दिया कि जड़ हिल गई है अंत में वहां भी आपको दिवालिया होना पड़ा, और धीरता-गंभीरता के साथ दिरता को भी तिलांजली देनी पड़ी आती आपने तोड़ फोड़ डाला, कितने ही मट्टी काट के खिलों ने आपकी कृपा के जादू से बड़े-बड़े पताधिकारी बन गए आपके इस इशारे में इस देश की शिक्षा पाइमाल हो गई, स्वाधीन ता उड़ गई, बंग देश के सिर पर आरह रखा गया आह, इतने बड़े माई लॉड का यह दर्जा हुआ कि फोजी अफसर उनके इच्छित पद पर नियत ना हो सका और उनको उसी गुस्ते के मारे इस्तिफा दाखिल करना पड़ा और वह भी मन्जूर हो गया उनका रखाया एक आदमी नौकर न रखा, उल्टा उनहीं को निकल जाने का हुक्म मिला प्रिश्ट संख्या उन्चास जिस प्रकार आपका बहुत उचे चड़कर गिरना यहां के निवासियों को दुखित कर रहा है गिर कर पड़ा रहना इससे भी अधिक दुखित करता है आपका पद छूट गया तथा भी आपका पीछा नहीं छूटा है एक अधना कलर्क जिसे नौकरी छोड़ने के लिए एक महिने का नोटिस मिल गया हो नोटिस की अवधी को बड़ी घ्रिना से काड़ता है आपको इस समय अपने पद पर रहना कहां तक पसंद है यह आप ही जानते होंगे अपनी दशा पर आपको कैसी घ्रिना आती है इस बात को जान लेने का आउसर इन देशवासियों को नहीं मिला पर पतन के पीछे इतनी उलजहन में पढ़ते उन्होंने किसी को नहीं देखा माई लॉड एक बार अपने कामों की ओर ध्यान दीजिए आप किस काम को आये थे और क्या कर चले शासक प्रजा के प्रती कुछ तो करतब्य होता है यह बात आप अवश्य मानते होंगे सो कृपा करके बतलाईए क्या करतब्य आप इस देश की प्रजा के साथ पालन कर चले क्या आंख बंद करके मनमाने हुक्म चलाना और किसी की कुछ ना सुनने का नाम ही शासन है क्या प्रजा की बात पर कभी कान ना देना और उसको दबा कर उसकी मर्जी के विरुध जिद्ध से सब काम किये चले जाना ही शासन कहलाता है एक काम तो ऐसा बतलाईए जिसमें आपने जिद्ध छोड़कर प्रजा की बात पर ध्यान दिया हो कैसर और जार भी घेरने घोटने से प्रजा की बात सुन लेते हैं पर आप एक मौका तो बताईए जिसमें किसी अनुरोध या प्राथना सुनने के लिए प्रजा के लोगों को आपने निकट फटकने दिया हो और उनकी बात सुनी हो नादिर शाह ने जब दिल्ली में कतले आम किया तो आसिफ जाह के तलवार गले में डाल कर प्राथना करने पर उसने कतले आम उसी दम रोक दिया कैसर, रोमन तानाशाह जूलियस सीजर के नाम से बना शब्द, जो तानाशाह जर्मन शासकों, 962 से 1886 तक के लिए प्रयोग होता था दो, जार, यह भी जूलियस सीजर से बना शब्द है, जो विशेश रूप से रूस के तानाशाह शासकों, अर्थात 16. सदी से 1917 तक के लिए प्रयोग तो होता था इस शब्द का पहली बार बुलगेरियाई शासक 913 के लिए प्रयोग हुआ था तीन, नादिर शाह, 1688 से 1747, 1636 से 1747 तक इरान के शाह रहे, अपने तानाशाही स्वरूफ के कारण नेपोलियन और परशिया के नाम से भी जाने जाते थे पानीपत के तीसरे युद्ध में अहमद शाह अबदाली को नादिर शाह ने ही आकरमन के लिए भेजा था प्रिष्ट संख्या पचास पर आठ करोड प्रजा के गिरगिरा कर विच्छेद ना करने की प्रातना पर आपने जरा भी ध्यान नहीं दिया इस समय आपकी शासन अवधी पूरी हो गई है तथा पी बंग विच्छेद किये विना घर जाना आपको कते ही पसंद नहीं है पर पद ना देने से आप नौकरी छोड़े जाते हैं इस देश की प्रजा को भी यदि कहीं जाने की जगा होती तो क्या वह नाराज होकर इस देश को छोड़ना जाती यहां की प्रजा ने आपकी जिद्द का फल यहीं देख लिया उसने देख लिया कि आपकी किस जिद्द ने इस देश की प्रजा को पीडित किया आपको भी उसने कम पीड़ा न दी यहां तक कि आप सोयम उसका शिकार हुए यहां की प्रजा वह प्रजा है जो अपने दुख और कष्टों की अपेक्षा परिणाम का अधिक ध्यान रखती है वह जानती है कि संसार सब चीजों का अंत है दुख का समय भी एक दिन निकल जावेगा इसी से सब दुखों को जेल कर पराधीनता सहकर भी वह जीती है माई लॉड इस कृतग्यता की भूमी की महिमा आपने कुछ न समझी और ना यहां की दीन प्रजा की श्रधा भक्ती अपने साथ ले जा सके इसका बड़ा दुख है इस देश के शिक्षितों को तो देखने की आपकी आँखों को ताब नहीं अनपढ़ गूंगी प्रजा का नाम कभी कभी आपके मूझ से निकल जाया करता है उसी अनपढ़ प्रजा में नर्ष सुल्तान नाम के एक राजकुमार का गीत गाया जाता है प्रिष्ट संख्या 51 एक बार अपनी विपद के कई साल सुल्तान ने नर्वर गढ़ नाम के एक स्थान में काटे थे जहां चौकिदारी से लेकर उसे एक उँचे पद तक काम करना पड़ा था जिस दिन घोडे पर सवार होकर वह उस नगर से विदा हुआ नगर द्वार से बाहर आकर उस नगर को जिस रिती से उसने अभिवादन किया था वह सुनिये उसने आखों में आँसु भर कर कहा प्यारे नर्वर गढ़ मेरा प्रणाम ले आज मैं तुझ से जुदा होता हूँ तू मेरा अन्न दाता है अपनी विपत के दिन मैंने तुझ में काटे है तेरे रिन का बदला मैं गरीब सिपाही नहीं दे सकता भाई नर्वर गढ़ यदि मैंने जान भूज कर एक दिन भी अपनी सेवा में चूख की हो यहां की प्रजा की शुभ चिंता ना की हो यहां की स्त्रियों को माता और बहन की दृष्टी से ना देखा हो तो मेरा प्रणाम ना ले नहीं तो प्रसन्न होकर एक बार मेरा प्रणाम ले और मुझे जाने की आग्या दे माई लॉर्ड जिस प्रजा में ऐसे राजगुमार का गीत गाया जाता है उसके देश से क्या आप भी चलते समय कुछ संभाशन करेंगे क्या आप कह सकेंगे अभागे भारत मैंने तुझे से सब प्रकार का लाभ उठाया और तेरी बदोलत वह शान देखी जो इस जीवन में असंभाव है तूने मेरा कुछ नहीं बिगाड़ा पर मैंने तेरे बिगाड़ने में कुछ कमी ना की संसार के सबसे पुराने देश जब तक मेरे हाथ में शक्ती थी तेरी भलाई की इच्छा मेरे जी में ना थी अब कुछ शक्ती नहीं है जो मैं तेरे लिए कुछ कर सकूँ पर आशिरवाद करता हूँ कि तू फिर उठे और अपने प्राचीन गवरो और यश को फिर से लाब करे मेरे बाद आने वाले तेरे गवरो को समझे आप कर सकते हैं और यह देश आपकी पिछली सब बातें भूल सकता है पर इतनी उदारता माई लॉड में कहां अभ्यास पाठ के साथ एक शिव शंभू की दो गायों की कहानी के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है दो आठ करोड प्रजा के गिरगिरा कर विच्छेद ना करने की प्रातना पर आपने जरा ध्यान नहीं दिया यह किस एतिहासिक घटना की और संकेत किया गया है पिष्ट संख्या बावन तीन करजन को इस्तिफा देना क्यों पड़ गया चार विचारिये तो क्या शान आपकी इस देश में थी और अब क्या हो गई कितने उचे होकर आप कितने नीचे गिरे आशे स्फष्ट कीजिए पांच आपके और यहांके निवासियों के बीच में कोई तीसरी शक्ती और भी है यहां तीसरी शक्ती किसे कहा गया है पाठ के आसपास एक पाठ का यह अंश शिव शंभू के चिछे से लिए गया है शिव शंभू नाम की चर्चा पाठ में हुई है बाल मुकुंद गुप्त ने इस नाम का उपयोग क्यों किया होगा दो, नादिर से भी बढ़ कर आपकी जिद्ध है करजन के संदर्ब में क्या आपको यह बास सही लगती है पक्ष यह विपक्ष में तर्क दीजिए तीन, क्या आँख बंद करके मनमाने हुकम चलाना और किसी की कुछ नास सुनने का नाम ही शासन है इन पंक्तियों को ध्यान में रखते हुए शासन क्या है इस पर चर्चा कीजिए इस पार्ट में आए अलिफ लेला, अलहदीन, अबुलहसन और बगदाद के खरीफा के बारे में सूचना इकत्रित कर कक्षा में चर्चा कीजिए गौर करने की बात का इससे आपका जाना भी परंपरा की चाल से कुछ अलग नहीं है तथा भी आपके शासनकाल का नाटक घोर दुखान्त है और अधिक आश्चेरे की बात यह है कि दर्शक तो क्या स्वयम सूत्रधार भी नहीं जानता था कि उसने जो खेल सुखान्त समझ कर खेलना आरम किया था वह दुखान्त हो जावेगा ख यहां की प्रजा ने आपकी जिद का फल यहीं देख लिया उसने देख लिया कि आपकी जिस जिद ने इस देश की प्रजा को पीडित किया आपको भी उसने कम पीड़ा ना दी यहां तक कि आप स्वयम उसका शिकार हुए भाषा की बात एक वे दिन रात यही मनाते थे कि जल्द श्रीमान यहां से पधारें सामाने तौर पर आने के लिए पधारें शब्द का इस्तिमाल किया जाता है यहां पधारें शब्द का क्या आर्थ है? दो, पाठ में से कुछ वाक्य नीचे दिये गए हैं जिनमें भाषा का विशिष्ट प्रयोग हुआ है यह भारतें दू यूगीन हिंदी के आधार पर है उन्हें सामानने हिंदी में लिखिए प्रिष्ट संख्यातिरिपन का, आगे भी इस देश में जो प्रधान शासक आए अंत में उनको जाना पड़ा ख, आप किसको आए थे और क्या कर चले ग, उसका रखाया एक आदमी नौकर न रखा ग, पर आशिर्वाद करता हूँ कि तू फिर उठे और अपने प्राचीन गवरव और यश को फिर से लाब करे शब्द छवी चिर्स्थाई यानि हमेशा रहने वाला या टिगाउ करुणोत पादक अर्थाथ करुणा उत्पन करने वाला दुखित अर्थाथ पीडित या जिसे कष्ट हो विशाद अर्थाथ दुख या उदासी आविर्भाव अर्थाथ प्रगट होना दुखांथ अर्थाथ जिसका अंत दुखद हो सूत्रधार यानि जिसके हाथ में संचालन की बागडोर हो सुखांथ यानि जिसका अंत सुखद हो लीला में अर्थाथ नाटकीए सारांश यानि निशकर्ष या निचोड पटखनी यानि चित्त कर देना तिलान जली अर्थात त्याग देना पायमाल अर्थात दुर्दशा ग्रस्त या नष्ट आरह यानि आरा अधना छोटासा हेय विच्छेद यानि तूटना ताब यानि सामर्थे